हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome to the channel. दोस्तों, आप जिस सर्कुलर का वेट कर रहे थे, ट्वेल्थ BPS की जो मीटिंग थी 29 सितंबर 2023 को, वो सर्कुलर आ गया है। जानेंगे क्या हुआ इस मीटिंग में, कुछ पॉजिटिव, कुछ अच्छा हुआ बैंकर्स के लिए कि और भी मीटिंग्स की तरह ये भी बस फीकी सी मीटिंग रही। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये आपकी स्क्रीन में उनतीस सितंबर का लेटर है। इसका सब्जेक्ट है BIPARTITE TALKS WITH IBA on 29 September 2023, negotiating committee meeting round number 3। तो चलिए देखते हैं लेटर में क्या है। दोस्तों, लेटर में सबसे पहले कहा गया है, इससे पहले मेन नेगोशिएटिंग कमेटी की मीटिंग 31 अगस्त 2023 को हुई थी और कोर कमेटी की जो मीटिंग हुई थी वर्कमैन यूनियन और ऑफिसर एसोसिएशन की, वो 12 और 13 सितंबर को हो चुकी है। अब 29 सितंबर को फिर से मेन नेगोशिएटिंग कमेटी की मीटिंग हुई। IBA की तरफ से जो अध्यक्षता की है वो श्री एम वी राव जी ने की है। दोस्तों, IBA ने यूनियन से कहा कि यूनियंस अपनी डिमांड्स बताएँ ताकि डिस्कशंस जल्दी हो सकें और जल्दी से जल्दी हम किसी फाइनल रिजल्ट पे पहुंच सकें। यूनियन ने कहा कि अभी हमारे पास डेटा ही नहीं है कि क्या एक्सपेंसेस हुए हैं, एम्प्लॉयज़, अ, कितने हैं एनपीएस में, ओपीएस में, area wise number of employees कितने हैं। तो यूनियन का ऐसा कहना है कि हमारे पास ये डेटा नहीं है। मेरे हिसाब से दोस्तों, यूनियन को थोड़ा प्रिपरेशन करने करके जानी चाहिए और जो डेटा रिस्पेक्टिव बैंक्स हैं उन सबसे ले लेना चाहिए ताकि मीटिंग्स को जल्द से जल्द ख़त्म किया जा सके। यहाँ Ufbu का कहना है कि अभी हमारे पास कोई डेटा नहीं है कि कितना स्टाफ एक्सपेंसेस हुआ है, कितने एम्प्लॉयज़ हैं, इन सब का डेटा हमारे पास नहीं है। तो यूनियन ने IBA से कहा कि आप इनिशियल ऑफर दे दो अपनी तरफ से कोई सैल-, सैलरी हाइक का, ताकि जल्द से जल्द कोई डिस्कशन शुरू हो सके और कोई ना कोई इस पर फैसला लिया, लिया जा सके। तो IBA ने एश्योर किया कि चलिए आपके पास अगर डेटा नहीं है तो हम 1 वीक में आपको ये डेटा प्रोवाइड करा देंगे। दोस्तों, IBA ने 31 मार्च 2022 को जो एक्सपेंसेस किया था पीएसबी ने, उसकी डिटेल्स दी जिसकी मदद से फर्दर नेगोशिएशन हो सके। दोस्तों, ये डिटेल्स इसलिए प्रोवाइड कराई जाती हैं, जैसे हमको, अ, BIPARTITE SETTLEMENT करना है तो 31 मार्च 2022 का जो डेटा होगा, यानी जितना भी स्टाफ पे एक्सपेंसेस होगा 12 BPS में, तो 31 मार्च 2022 को जितना भी स्टाफ पे एक्सपेंसेस होगा उसी में सैलरी हाइक देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए 31 मार्च 2022 को 10,000 करोड़ रुपए खर्च हुआ था स्टाफ पे। तो दोस्तों कितना उसका अगर हम, अ, IBA कहते हैं 15% हाइक देंगे तो 10,000 करोड़ का जो 15% होता है दोस्तों, अ, 1,500 करोड़ होता है। तो दोस्तों 1,500 करोड़ को फिर ऑफिसर एसोसिएशन और वर्कमैन यूनियन के लिए अलग-अलग डिवाइड किया जाएगा और उसी में से आपकी बेसिक बढ़ाई जाएगी और आपके जो, अ, जो भी आपको इंक्रीज देना है वो उसी पैसे में से दिया जाएगा। तो दोस्तों ये डेटा IBA ने प्रोवाइड करा दिया। इसके बाद दोस्तों डिस्कशंस ऐसा कहा जा रहा है कि पॉजिटिव ही रहा IBA की तरफ से कि कितना सैलरी हाइक दिया जाएगा। इसको बताया नहीं गया एक्चुअली कि कितना सैलरी हाइक दिया जाएगा इस लेटर में। अ, इसे नेक्स्ट मीटिंग में कहा गया कि फर्दर डिस्कशन को कंटिन्यू किया जाएगा। दोस्तों इसके बाद जो यूनियन है उन्होंने अर्ली 5 डे वीक को इंट्रोड्यूस करने के लिए भी कहा जल्द से जल्द। तो IBA ने इसका जवाब दिया कि हायर अथॉरिटीज़ की कंसिडरेशन में यह भी है, इसीलिए हम इस मैटर में अभी कुछ कह नहीं सकते हैं। तो यूनियन ने IBA से कहा कि आप जल्द से जल्द इसे लागू कराने के लिए कुछ ना कुछ प्रयास करें। नेक्स्ट चीज़ है दोस्तों, रिटायरीज़ के मेडिकल इंश्योरेंस की जो बात चल रही है, रिटायरीज़ की मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी के लिए UFBU ने डिमांड की कि जो इसका प्रीमियम है उसको बैंक बियर करे। तो IBA ने कहा जो हमने 19 जुलाई 2023 के हिसाब से आ, हमने प्रीमियम जो रखा है वो दो लाख की बेस पॉलिसी के लिए है two twenty two thousand four hundred nineteen rupees, three lakh की पॉलिसी के लिए fifty fifty seven thousand eighty eight rupees और चार साल की पॉलिसी के लिए पिछले जैसा ही रखा गया है। तो IBA ने कहा कि हम इस मैटर को आगे डिस्कस करेंगे। यूनियन चाहता है कि जितना भी रिटायरीज की मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी का प्रीमियम है उसे बैंक ही बियर करे। नेक्स्ट चीज़ है दोस्तों, उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट चीज़ इस लेटर में है दोस्तों, Pension updation की भी मांग उठाई गई यूनियन की तरफ से। तो IBA ने कहा ठीक है, हम आने वाली मीटिंग्स में इसमें भी डिस्कशन करेंगे। इसके बाद hundred percent D A for pre November two thousand two retirees की भी बात हुई, इस पर यह अभी गवर्नमेंट के पास अप्रूवल के लिए है। तो IBA ने कहा ठीक है, हम कोशिश करेंगे गवर्नमेंट से बात करने के लिए ताकि मैटर जल्द से जल्द हो सके, इसको पूरा किया जा सके। इसके बाद दोस्तों कुछ मैटर्स हैं जिनको डिस्कस करने के लिए सब कमेटी बनाई गई। क्या क्या है वो मैटर्स देख लेते हैं दोस्तों। पहला है revise dearness allowance scheme under twelve BPS. Next है disciplinary action and procedure provision for award staff and officers as well as. इसके बाद leave rules and LFC benefits for award staffs and officers. Next चीज़ है और जो लास्ट है वो है review of duties of special pay post for award staff. तो इस पर एक अलग सी कमेटी बनाई गई है। इसके बाद दोस्तों जो एक बहुत बड़ी मांग है बैंकर की कि स्पेशल अलाउंस को बेसिक में मर्ज कर दिया जाए ताकि हमारी सैलरी अच्छी हो जाए। तो इस पे IBA ने कहा कि ये मैटर अभी कोर्ट के सामने, तो इस पे हम अभी कुछ कह नहीं सकते हैं। इसके बाद ये कहा गया कि नेक्स्ट मीटिंग की डेट जल्द से जल्द रखी जाए ताकि जल्द से जल्द नेगोशिएशन किया जा सके। तो दोस्तों अगर इसका आउटकम के बारे में बात किया जाए तो कोई भी ऐसा कुछ पॉजिटिव आउटकम नहीं आया, यूनियंस के पास डेटा नहीं है, ऐसा कुछ 5 day banking हो नहीं पाई है, तो कुछ भी इसमें ऐसा बहुत पॉजिटिव या खुश होने वाली कुछ भी बात नहीं है बैंकर्स के लिए। बस ये है कि हाँ, एक मीटिंग और हो गई, हम एक स्टेप और आगे बढ़ गए। तो देखते हैं आगे मीटिंग्स में क्या होता है, हमारा 12 BPS दिसंबर तक हो पाता है या नहीं हो पाता, या हमें हमेशा की तरह 2 या 3-4 साल का वेट करना पड़ेगा। जो भी होगा दोस्तों आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।